Welcome friends, Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों central TET, CGTET, UPTET में दोस्तों बाल विकास के क्वेश्चन लगातार पूछे जाते हैं। इसमें से दोस्तों लगभग 30 अंकों का प्रश्न पूछा जाता है, 30 प्रश्न पूछे जाते हैं, उनका लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं दोस्तों चैप्टर वाइज वस्तुनिष्ठ प्रकार के क्वेश्चन के साथ। तो आज का है दोस्तों हमारा लास्ट चैप्टर जो बाल विकास का है। इसके बाद हमने पूरे जो चैप्टर है उनका वस्तुनिष्ठ प्रकार का क्वेश्चन देख चुके हैं। आज का अध्याय दोस्तों अध्याय 22, जिसमें हम लोग अधिगम में योगदान करने वाले कारक के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए। अन्य जो पार्ट है अगर आप उसको नहीं देखे हो दोस्तों, पार्ट नंबर जो है 21, पार्ट नंबर 20, 19, 20, ये सब पार्ट को देखने के लिए मेरे प्लेलिस्ट पर भी जा सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप इसका पीडीएफ फाइल भी आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो मेरे टेलीग्राम ग्रुप Abhyas online class में जा करके, ठीक है। और इसके अलावा W W dot Abhyas G K dot com visit करके भी आप आसानी से इसके बारे में थ्योरी नॉलेज प्राप्त कर सकते हो। और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसमें हम लोग वस्तुनिष्ठ प्रकार का क्वेश्चन देखने वाले हैं।
तो दोस्तों पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न है, आपकी कक्षा का एक छात्र गुटखा या सुपारी खाकर कक्षा में आता है, आप निम्नलिखित में से किसे उसकी इस हरकत का जिम्मेदार मानेंगे? पहला है उनकी अंतः इच्छा, दूसरा उसका सामाजिक वातावरण, तीसरा उसका आपके प्रति द्वेष, चौथा कक्षा में स्वयं को सबसे अलग दिखाने का तरीका। तो इसका राइट आंसर क्या हो सकता है दोस्तों? तो बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। उसके वातावरण, सामाजिक वातावरण के कारण ही दोस्तों वो इस तरीके का हरकत कर रहा है, ठीक है। तो इसमें तो उसकी अंतः इच्छा तो नहीं है, ठीक है, अंत और आपके प्रति द्वेष ये भी नहीं है, और स्वयं को अलग दिखाने के लिए ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से वह कारक जो बालकों में अधिकतम अधिगम प्रयास हेतु आवश्यक है। तो अधिकतम अधिगम प्रयास हेतु आवश्यक क्या है? पहला, अध्ययन के प्रति उनकी व्यक्तित्व रुचि, दूसरा, कक्षा कक्ष में अधिकाधिक कार्य, तीसरा, गृह कार्य की अधिकता, चौथा, लेखन कार्य की अधिकता। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला, अध्ययन के प्रति उसकी जो है व्यक्तित्व रुचि जो है इसमें जो है अधिगम की अधिकता को प्रयास करने का कोशिश किया जाता है, ठीक है। तो इसका जो है दोस्तों पहला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। कक्षा कक्ष में बालकों को एकाग्र करने में सहायक व्यक्तित्व कारक है। तो एकाग्र करने में सहायक व्यक्तित्व कारक क्या हो सकता है? भिन्न भिन्न प्रकार के वस्त्र पहनना, या शिक्षक का सुव्यवस्थित भाषण, छात्रों में जिज्ञासा का विकास करना, या शिक्षक को की जो है जोरदार आवाज़। तो इसका राइट आंसर तो आपको पता ही चल चुका होगा, तीसरा ऑप्शन है जिसमें छात्रों की जिज्ञासा का विकास जो है सहायक होता है उसके व्यक्तित्व कारक के लिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। बच्चों का मस्तिष्क साफ स्लेट की तरह होता है जिस पर समाज जो चाहे लिख सकता है। निम्नलिखित में से यह कथन किसका है?
कथन बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। देखिए, बच्चों का जो मस्तिष्क है वो साफ स्लेट, स्लेट मतलब पट्टी जिसमें लिखते हैं ना, उस तरीके का होता है जिस पर समाज जो चाहे वो लिख सकता है। तो यह कथन किसने कहा है? स्किनर, जीन पियाजे, जॉन जे लॉक जे ने या बीजी वाटसन ने। तो ये दोस्तों इसको किसके द्वारा कहा गया है? लॉक जे के अनुसार कहा गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित सॉरी बच्चों के व्यक्तित्व विकास हेतु शिक्षा से संबंधित किस तथ्य का एक शिक्षक को ध्यान नहीं देना चाहिए? तो बच्चों के व्यक्तित्व विकास हेतु शिक्षा से संबंधित किस तथ्य का एक शिक्षक को ध्यान नहीं देना चाहिए? पहला है बच्चों में रचनात्मक कुशलता का विकास करना, दूसरा बच्चों में नैतिक मूल्यों के भाव को जागृत करना, तीसरा बच्चों को पर्याप्त स्नेह प्रदान नहीं करना, या चौथा बच्चों के व्यक्तित्व को मान्यता न देना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? जो है बच्चों के व्यक्तित्व को मान्यता ना देना, इन सबको क्या करना चाहिए? निग्लेक्ट कर देना चाहिए, ध्यान नहीं देना चाहिए, ठीक है। किसमें? बच्चों में। किसको नहीं दे ध्यान देगा? शिक्षक, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, किसी बालक के प्रारंभिक व्यक्तित्व विकास में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है। तो सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक क्या है? बालक की अपनी मित्र मंडली के प्रति अभिवृत्ति, दूसरा घर का वातावरण तथा माता-पिता के से बालक का लगाव, तीसरा संवेदनात्मक सुरक्षा की बालक में आंशिक योग्यता, या चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? जिसमें प्रारंभिक व्यक्तित्व विकास में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है वो क्या है? घर का वातावरण तथा माता-पिता से बालक का लगाव, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा? दूसरा ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। बालकों में अधिगम की प्रक्रिया को तीव्र करने हेतु उपयुक्त उपाय क्या है? तो बालकों में अधिगम की प्रक्रिया को तीव्र करने हेतु उपयुक्त उपाय क्या है? बालकों को अधिगम हेतु अभिप्रेरित किया जाए, दूसरा स्कूल में प्रदूषण मुक्त वातावरण तैयार किया जाए, तीसरा अधिगम के प्रति छात्रों का ध्यान एकाग्र किया जाए, या चौथा उपरोक्त सभी। तो इसका क्या हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी तरीके के माध्यम से उन सभी को क्या करना चाहिए, जो है उपयुक्त तरीका प्रक्रिया बताना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। कक्षा कक्ष में अधिगम को प्रभावित कर बनाने के लिए आपके विचार में एक शिक्षक से में जो है क्या गुण होना चाहिए? तो क्या गुण होना चाहिए दोस्तों कि एक शिक्षक में तो विषय का ज्ञान होना चाहिए, शिक्षक का व्यवहार, शिक्षण विधियाँ, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों अधिगम को अच्छा बनाना है तो एक शिक्षक के पास क्या होना चाहिए? ये सभी चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा? चौथा ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, कक्षा में अधिगम की प्रक्रिया को तीव्र करने हेतु कक्षा का भौतिक वातावरण होना चाहिए। तो भौतिक वातावरण दोस्तों क्या होना चाहिए? प्रकाशयुक्त होना चाहिए, बैठने की समुचित जो है उपाय होना चाहिए, को कोलाहल मुक्त होना चाहिए। कोलाहल मतलब दोस्तों शोर शराबा, ठीक है, उससे मुक्त मतलब शांत जगह होना चाहिए, ठीक है। उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी हो जाएगा।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्राकृतिक पर्यावरण का प्रभाव अधिगम की दशा को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है, यह तात्पर्य है। तो यह किससे तात्पर्य है दोस्तों? पहला, जलवायु तथा वायुमंडलीय दशाओं का योग बालक की बौद्धिक निष्पत्ति तथा सृजनशीलता पर गहरा प्रभाव डाले। दूसरा, अधिक ताप पर आर्द्रता बालकों की मानसिक क्षमता के विकास पर घोतक है। या तीसरा, जलवायु तथा वायुमंडलीय दशाओं के योग का प्रभाव बालकों की मानसिक क्षमता को प्रभावित नहीं करता है। या चौथा, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों प्रकृति का जो पर्यावरण है उस पर प्रभाव के लिए अधिगम की जो दशा है वो प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है। इससे तात्पर्य क्या है? तो इससे तात्पर्य यही है दोस्तों, जो जीवमंडल होता है, वायुमंडल होता है और उसमें दोस्तों जो जलवायु होता है, उन सभी का जो योग है बालक के बौद्धिक निष्पत्ति का सृजनशील करने में गहरा प्रभाव डालता है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसी दूसरी वस्तु के बजाय एक ही वस्तु पर चेतना को केंद्रित करना। किसी दूसरी वस्तु के बजाय एक ही वस्तु पर चेतना को केंद्रित करना खाली स्थान है, क्या है? अधिगम, पर्यावरण, ध्यान या अपरिपक्वता। ठीक है, प्रश्न एक बार फिर से समझ लीजिए, किसी दूसरी वस्तु के बजाय एक ही वस्तु पर जो है चेतना को केंद्रित करना क्या कहलाता है? सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों, ध्यान। ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मानसिक गणनाओं को योगात्मक ढंग से निष्पादित करके समस्याओं का समाधान करना क्या कहलाता है? स्मृति कौशल, प्रत्यक्षीकरण, रुचि या शारीरिक क्रियाशीलता। प्रश्न फिर से, मानसिक गणनाओं को प्रयोगात्मक ढंग से निष्पादित करके समस्याओं का समाधान करना क्या कहलाता है? तो यह क्या कहलाता है? स्मृति कौशल। ठीक है, तो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, बालकों में अधिगम की प्रक्रिया में योगदान करने वाला महत्वपूर्ण कारक क्या है? वातावरण, अभिप्रेरणा, बालक की आयु या उपरोक्त सभी। तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर जो है सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, विद्यालय का वातावरण उन उद्यान की भांति है। उद्यान मतलब बगीचा, ठीक है, जिसमें ऐसा वातावरण का निर्माण होता है जहां बालक की शक्तियों का स्वाभाविक जो है विकास हो सके। यह मत किसका है? तो यह मत जो है दोस्तों किसका है? स्किनर, फ्रोबेल, रूसो या जीन पियाजे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह है फ्रोबेल के द्वारा कहा गया है, जिसमें विद्यालय जो है एक बगीचे की तुलना की गई है विद्यालय को, जिसमें सभी प्रकार की शक्तियाँ सीखने के लिए इंपॉर्टेंट होता है बालक में। ठीक है, तो ये कथन किसके द्वारा कहा गया है? फ्रोबेल के द्वारा। फ्रोबेल मतलब फूल, ठीक है, इस तरीके से आप याद रखिए, फ्रोबेल फर है मतलब फूल, तो फूल क्या है दोस्तों? बगीचा। तो ये कथन जो है उद्यान वाला, ठीक है, बगीचे, इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हो। अगला प्रश्न है, अधिगम को प्रभावित करने वाला शिक्षक से संबंधित कारक नहीं है। तो कौन सा? विज्ञान विषय का ज्ञान, मनोविज्ञान का ज्ञान, व्यक्तिगत भेदों का ज्ञान या अनुशासनहीनता। तो इन तीन में से दोस्तों तीन तो समान ही लग रहा है, एक जो है अलग लग रहा है, वही क्या होगा हमारा आंसर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुशासनहीनता। बाकी तो सब ठीक है, ठीक है, विषय का ज्ञान, मनोविज्ञान, ठीक है, और उसी तरीके से व्यक्तिगत भेदों का ज्ञान, चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक बालक कक्षा में दी गई अनुक्रियाओं को तेजी से सीख जाता है, इसका कारण हो सकता है उसका जल्दी फटाफट सीख लिया है, कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व कर लेता है, कोई भी चीज़ बोलते हो फट से समझ जाता है। इसका रीज़न क्या है कि बालकों की जो तेज बुद्धि, दूसरा है बालक की सुनने की क्षमता, तीसरा बालक की तेज नज़र, या चौथा है बालक की क्षीण बुद्धि उपलब्धि। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही सिंपल सा है, उसका क्या है? तेज बुद्धि। तो सुनने की क्षमता से वो क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा है या अनुक्रिया जो है तेजी से कर रहा है, ये तो नहीं डिपेंड नहीं करता। तेज नज़र मतलब देखने की क्षमता उसको भी, और ये है बुद्धि उपलब्धि क्षीण, क्षीण मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, जिसका बुद्धि उपलब्धि क्या है जो है सत्तर या सत्तर से कम है, ठीक है। तो इस तरीके से पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अधिक मानसिक क्रियाकलापों में अधिगम होता है। तो अधिक मानसिक क्रियाकलाप वाले जो अधिगम होते हैं उसमें क्या होता है, कम प्रभावशाली होता है, अधिक प्रभावशाली होता है, अधिक का मानसिक क्रियाकलापों से कोई संबंध नहीं है, सॉरी अधिगम का मानसिक क्रियाकलापों से कोई संबंध नहीं है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा कि जो अधिक मानसिक क्रियाकलापों से अधिगम क्या हो जाएगा, अधिक प्रभावशाली हो जाएगा, ठीक है। जितना ज़्यादा आप मानसिक क्रियाओं वाला क्वेश्चन दोगे तो उनका ज़्यादा मानसिक जो है ज़्यादा बढ़ेगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो प्रभावशाली भी क्या रहेगा, अधिक हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं और इस वीडियो का दोस्तों अंतिम प्रश्न प्रश्न है, अधिगम का व्यक्तिक तथा वातावरण से संबंधित कारकों का प्रभाव किस अवस्था तक पड़ता है। तो अधिगम का व्यक्तित्व तथा वातावरण से संबंधित कारकों का प्रभाव किस अवस्था तक पड़ता है। पहला है पूर्व बाल्यावस्था, दूसरा बाल्यावस्था, तीसरा किशोरावस्था या चौथा संपूर्ण जीवन। सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर तो आपको पता ही होगा कि इसमें जो है कोई भी अधिगम मतलब सीखने के लिए व्यक्तित्व वातावरण जो है पूरा जीवन पर्यंत चलता है, तो इसका क्या हो जाएगा, संपूर्ण जीवन। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से अठारह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था जिन्होंने मैंने जो इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन जो है ctet में और स्टेट लेवल के जो टीटी एग्जाम है उसमें पूछा जा चुका है। और ये दोस्तों अब अध्याय जो है बाईस था, उसके बाद हम लोग दूसरे सब्जेक्ट का हम लोग देखने वाले हैं साइंस का, ठीक है। और इसके अलावा जल्द ही दोस्तों सोशल साइंस का भी हम लोग देखेंगे। और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ले जा करके क्लिक कर लीजिए। दोस्तों इसका पीडीएफ भी आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जा करके, ठीक है, जिसका नाम है Abhyas online class. वहाँ पर आप आसानी से दोस्तों इसका जो है टेलीग्राम से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। डब्ल्यू डॉट आठ जो है Abhyas on Abhyas G K dot com पर भी, sorry W W dot Abhyas G K dot com पर भी जा करके आप जो है आसानी से इसका जो है
थ्योरी नॉलेज ले सकते हो जीके से संबंधित वहाँ पास, और नए नए सूचनाएँ जो आती है उन सब की जानकारी आपको वहाँ पास मिलता रहेगा, ठीक है। और इसके लिए कौन सा बुक बेस्ट रहेगा मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है लिंक, वहाँ से चेकआउट कर लीजिए। और साथ ही साथ मैथ्स के ट्रिक देखने के लिए दोस्तों आप जो है मेरे टेली जो है प्लेलिस्ट में जा करके आप उसको चेक कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पास मैथ्स के जो ट्रिक है उसको आप आसानी से जो है चेक कर पाओगे। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।